असलाम वलेकुम मैं यूटूब फैमली विलकम बैक टो आवर यूटूब चानल जोया की दुनिया तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करती हूँ खैरिया से होंगे ठीक होंगे तो थम्लेल देख लिया ही होगा के जी हाँ आज हम इस वीडियो में देखेंगे के घर पर ही सिम्पल से टैटू हेना रेशिपी स्ट्रीट स्टाइल स्टैंब हेना को घर पर ही किस तरह प्रिपेर करते हैं आज इस वीडियो में हम देखेंगे तो इसके लिए आप लोगों को वीडियो से complete से देख लीजिए गा तो अभी तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए स्टाट करते हैं तो इसके लिए हमें लेना है ये देखिए सारे इंग्रीडेंट्स तो हम देखते हैं step by step ये है form sponge तो sponge को ना मैं इस तरह एक box में rectangular shape के box में इस तरह कट करके set करके रख दिया तो इसको मैंने किस तरह कट करके इसको set किया ये जानने के लिए हम जाएंगे थोड़ा से flashback में ये देखिए इस तरह का मैंने एक rectangular size वाला box ले लिया ये है form sponge actual size तो इसको मैंने इसके अंदर set करने के लिए पहले मैं इसका size देकर इसको set कट कर रही हूँ ताके ये इसके अंदर set हो जाए तो देखिए ये अभी set नहीं हुआ है और हमें तोड़ा सा set कटिंग करना पड़ेगा आप भी इसी तरह कोई भी एक box ले लें पर याद रखें उसका lid रहना जरूरी है तो ये देखिए फ्री से अच्छे से set हो गया तो देखते हैं second ingredient ये है अरख इसको tea powder sugar से भी prepare करते हैं या tea powder sugar और jaggery से भी prepare कर सकते हैं या tea powder sugar या coffee powder से भी prepare कर सकते हैं पर फिर भी आप लोगों के लिए एक छोटा सा इसका जरग भी देख लेंगे किस तरह प्रिपेर करें तो मैंने यहाँ पर लिया हुआ है गुड जागरी इसके छोटे छोटे पीसेस बना लेंगे नेक्स्ट एक छोटा सा बॉर लेकर उसके अंदर हमें आट करेंगे दो स्पून गुड दो स्पून टी पॉडर दो स्पून शुगर इन तीनों को एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ देखिए यह इस तरह का एक सिल्वर या टीन बॉक्स ले ले सेंटर में मैंने बेस के लिए इस तरह रखा और उसके ऊपर मैंने रख दिया स्टील ग्लास तो मिक्स किया हुआ मिक्चर को इस तरह सैडों से डाल देंगे तो इसके ऊपर हम रख देंगे वाटर से फिल हुआ एक लेड तो इसको ऐसे ही 15-20 मिनट के लिए लो फ्लेम पर रख देना है यह देखिए हमारा गुड मेल्टेड होना स्टार्ट हो गया है तो इसको हम गुड मिल्ट होने के बाद उबलता है इसलिए मैंने बेस रखा हुआ था नीचे तो यह हमारा अरख रेडी हो गया है विताउट जैगरी किस तरह प्रिपेर करते हैं वो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट इसमें आपको मिल जाएगा तो इस सिंदूर पाउडर को मैं एक बॉल में निकाल लिया तो देखेंगे नेक्स्ट यह है रेड हैना कोन जी हां नार्मल हैना कोन नहीं यह है रेड हैना कोन याने इंस्टैंटली रेड हैना कोन यह किसी भी लेडिस कार्नर में मिल जाएगा पर आपको यही नेम से कहना है कि Red Henna Kone, इसका प्राइज है 10 रूपीज, तो देखिए, नेक्स्ट देखेंगे हम यह है Henna Stamps, Henna Tattoos भी कहते हैं, इसको मैंने Amazon से आनलाइन बाई किया हुआ है, एक्च्वल में यह आये हुए है, ये एक सेट में 5 पीसेस, डिफरेंट डिफरे और दो लंबे फ्लवर्स और एक राउंड शेप में, बाई करने के लिए Amazon लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी, नेक्स्ट ये है नार्मल वाटर, तो चलिए देखते हैं किस तरह प्रिपेर करें, फर्स्ट स्टेप है, यहां पर एक बॉल ले ले, ये रेड है ये लिक्विट की कंसिस्टेंसी बस वाटर की तरहा लूज ही रखें, थिक पेस्ट ना बनाएं, तो दोस्तो ये वीडियो ना बहुत ही most and most recommended भी था, और बार बार पुछे जाने वाला था कि जोया दीदी आपने ये टैटू हेना रेसिपी और कब शेयर करोगी, तो स्वा करके उसका रिजल्ट चेक करने के बाद, 100% रिजल्ट आने के बाद ही मैं आप लोगों से शेयर करती हूं, हेना टैटूस को मैंने अमेजान से आनलाइन बै किया हुआ था, तो वो भी रिसीव होने में थोड़ा लेठ ही हो गया, स्पांच को ना फ्री साइज वाले बाक्स में ही सेट करके रखें, क्योंके टैटूस को उसके अंदर डिप करके अपले करने में इजी हो जाएगा, तो देखिए ये हो गया हमारा लिक्विड रेडी, तो देखिए इसको हम जेस्ट चेक करते हैं, तो देखिए रेड कलर दिखाई दे रहा है, तो ये रेड हैना लिक हैं, थिक पेस्ट ना बनाएं, वीडियो को स्किप किये बिना एंड तक कंप्लीट से देख लीजिएगा, आपको भी ये प्रासेस स्टेप बाइ स्टेप अच्छे से समझने आ जाएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूले, तो देखिए इसकी कंसिस्टेंस इस तरहा रख लें, तो ये हो गया हमारा सेकंड लिक्वीड भी रेडी, एक है रेड हेना लिक्वीड और अनदर अरख का लिक्वीड, तो चलिए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, तो मैं यहाँ पर ले लेती हूँ स्पॉंज बॉक्स, इस पर हम पहले दालेंगे, रेड हेन स्पॉंज पर इस तरहा डालते रहना है कि स्पॉंज कंप्लीट से गीला हो जाए, स्पॉंज ये लिक्वीड को कंप्लीट से अब्जॉब करने के बाद सैडों से रिलीस कर देगा, तब तक हमें इस लिक्वीड को इसके उपर पोर करते रहना है, याने स्पॉंज कंप्ली कि लिए भी के स्टिक के एसे स्टिक के हिल्प से भी हम इसको की इस सुंट करने से से लिए फज्ट करने के लिए डाला ही प्रिफेर करें तो यह ओ गया tap एकन हम इसके उपने सब्सक्स में दालेगा अरेक वाला लिक्विड इस लिक्विड को हम बस एक लेइर की तरह ऊपर से डाल देंगे already हमारा sponge गीला होके रहने की वज़ा से second वाला अरेक लिक्विड को just layer की तरह डाल कर हम अब कोई भी design वाला tattoo लेकर हम अपने हाथ पर apply कर देंगे तो इसको इस तरह जेंटली प्रेस करके हाथों पर अपलाई कर देंगे छापा वाला डिजाइन तो देखते हैं एनदर ये देखिए छोटा सा फ्लावर वाला टैटू डिजाइन तो इस बात का धियान रखें के टैटू का प्रेस स्पांज पर अच्छे से डिप करने के बाद उसका डिजाइन का कम्प्लीट एरिया हमारे हाथों पर प्रेस करना है तो चानल को सब्सक्रेब करना ना भूलें तो फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ मुझे अपनी दूआ में जरूर याद रखिएगा मैं हूँ आपकी जोया अल्ला हापीस